नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि idli dosa का business आप कैसे शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप सिर्फ idli ka business करना चाहते हैं या फिर डोसे का business करना चाहते हैं या फिर दोनों idli dosa दोनों का business करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या करना होगा, सारा कुछ इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहली बात जो किसी भी business के मामले में दिमाग में इंसान के चलती है, आती है, वो ये है कि कैसे करना है, कहाँ करना है, किस लेवल पे स्टार्ट करना है, कैसे करेंगे, सारा कुछ। और ये सब कुछ डिपेंड करता है आपके बजट के ऊपर, आपके इन्वेस्टमेंट के ऊपर। जिस लेवल का आपका बजट होगा, इन्वेस्टमेंट होगा, उसी लेवल की शुरुआत होगी। अगर आप सिर्फ idli ka business करना चाहते हैं तो भी, सिर्फ डोसे का business करना चाहते हैं तो भी, सिर्फ या फिर dosa idli दोनों का business करता, करना चाहते हैं तो भी, आपको ये पहले तय करना होगा कि आप किस लेवल पे करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल, कुछ लोग जो हैं साइकिल पे idli dosa बेचते हैं, कुछ लोग जो हैं वो ठेले पे idli dosa बेचते हैं, कुछ ऐसे भी हैं जो लंबा सा एक टेबल लगाकर एक जगह पे बैठ के वहाँ पे उसके उसमें सारा सामान रख के उसके ज़रिए बेचते हैं और इनकम करते हैं। और कुछ ऐसे हैं जिनका बजट थोड़ा सा अच्छा है तो वो एक शॉप रेंट पे ले लेते हैं और वहाँ से business करते हैं। कुछ ऐसे हैं जिनका बजट जो है बहुत ज़्यादा हाई है तो वो एक बड़ा सा साउथ इंडियन रेस्टोरेंट ही खोल लेते हैं। तो इस तरह से है। तो सब कुछ निर्भर करता है आपके बजट के ऊपर, आपके इन्वेस्टमेंट के ऊपर। अब एक बार ये डिसाइड कर लिया आपने कि भाई आपको किस तरह से स्टार्ट करना है, आप किस तरह से स्टार्ट करना चाहते हैं, किस तरह से स्टार्ट करेंगे, ये आपने तय कर लिया। तो दूसरी बात जो आती है वो आती है कि भाई अब आपने जो business चुना है उससे रिलेटेड सारा सामान, जैसे कि idli dosa का business आप करना चाह रहे हैं तो आपको उससे जुड़े जो तमाम बर्तन हैं, जो रॉ मटेरियल है, वो सब कुछ आपको ख़रीदना होगा। अगर आपको पता है तो अच्छी बात है कि क्या-क्या बर्तन लगते हैं, अगर आपको नहीं पता है तो आप इसको कई तरीके से जान सकते हैं। पहला तो ये कि आपके शहर में, आपके एरिया में जहाँ कहीं भी idli dosa का दुकान, ठेला, साइकिल पे कहीं भी लगा हुआ है तो आप वहाँ पे जाके आप एनालाइज कर सकते हैं, देख सकते हैं, जान सकते हैं कि भाई यहाँ पे क्या-क्या बर्तन लग रखे गए हैं और क्यों रखे गए हैं, यह आपको आइडिया मिल सकता है। या फिर आप यूट्यूब से, नेट से जान सकते हैं कि क्या-क्या बर्तन लगते हैं, या फिर मैं आपको यहाँ पे वीडियो पे बता रहा हूँ वो आप देख सकते हैं। उसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि देखिए सबसे पहले आपको इडली मेकर लगेगा, इडली बनाने का जो बर्तन है वो लगेगा। डोसा बनाने के लिए आपको गोल सा ये जो तवा आप देख पा रहे हैं ये वाला लगेगा। साथ ही चटनी पीसने के लिए आपको ग्राइंडर लगेगा, जैसा कि आप यहाँ पे फ़ोटो में देख सकते हैं। इसके अलावा आपको इडली रखने के लिए स्टील या एल्यूमिनियम के बड़े या मीडियम साइज़ के ड्रम लगेंगे, जैसा कि आप यहाँ पे फ़ोटो में देख सकते हैं। साथ ही सांभर, चटनी ये सब रखने के लिए छोटे बड़े जिस तरह के आप रखना चाहें उस तरह के डिब्बे आपको रखेंगे लेने होंगे, ये आप जैसे फ़ोटो में देख सकते हैं। इसके अलावा डोसा का जो मसाला रखने के लिए जो पतीला लेना होता है वो आप यहाँ पे फ़ोटो पे देख सकते हैं, ये भी आपको लेना होगा। साथ ही गैस आपको लेना होगा, या फिर अगर आप किसी और तरीके से आप बनाना चाहते हैं तो चूल्हा वगैरह का इंतज़ाम करना होगा। जनरली आजकल जो है लोग गैस का इस्तेमाल करते हैं। साथ ही सर्व करने के लिए आपको स्टील के प्लेट्स लेने होंगे, ये ज़्यादा बेहतर होता है स्टील के प्लेट्स। वैसे आप दोना भी रख सकते हैं, कई तरह के जो है पेपर पत्ते आते हैं, प्लेट आते हैं, पेपर प्लेट आते हैं, वो आप रख सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से स्टील का प्लेट ही सबसे ज़्यादा बेहतर होता है। तो खैर ये सारी चीज़ें आपको रखनी होंगी। अब ये बर्तन तो आपने ख़रीद लिया, अब आपने जो डिसाइड किया था कि भाई शॉप पे करना है या फिर ठेले पे करना है या साइकिल पे करना है, किस पे करना है, ये आपने डिसाइड जो पहले किया था उस हिसाब से आपको फिर उस चीज़ का इंतज़ाम करना होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप ठेले पे ही बिज़नेस शुरू करने का आपने सोचा हुआ है तो आपको ठेला बनवाना होगा, या फिर हमारे यहाँ पे जैसे रेंट पे मिलता है, अगर आपके वहाँ पे रेंट पे मिलता है पर डे के हिसाब से तो आप वहाँ पे ठेला रेंट पे ले सकते हैं, या फिर आप एक ही बार में बनवा लीजिए, वो आपने कर लिया। अगर साइकिल पे करना है तो फिर साइकिल के उस हिसाब से, जैसा यहाँ पे फ़ोटो पे आप देख सकते हैं, उस हिसाब से आपको साइकिल पे ये सिस्टम आपको बनवाना होगा ताकि सारा सामान उसी पे आ जाए। या फिर जिस तरह से ये वाला आप देख सकते हैं, ये रेडी वाला जो है बनवाया है फ़ोटो पे जैसा आप देख सकते हैं, वैसा आप बनवाना चाहते हैं वैसा बनवाइए। या फिर अगर आपने शॉप लिया हुआ है तो उसमें भी आप जिस तरह से अपना डेकोरेट आपको करना होगा वो आपको करना है। तो ये सारा कुछ आपको करना है, ये आपने कर लिया। इसके बाद बारी आती है लोकेशन की कि भाई आप ये सब कुछ तो रेडी हो गया, अब ये सारा सामान ये दुकान ले जाके कहाँ पे करें। तो अगर आपने लोकेशन सही चुना होगा तो आपकी इनकम ज़्यादा अच्छी होगी, सेल ज़्यादा अच्छा होगा। तो इसीलिए भीड़ भाड़ वाला एरिया आप चुने, मेन मार्केट चुने, या फिर अपने एरिया में या फिर दूसरे एरिया में आप जाके आपने अच्छे से वो देखना है, एनालाइज करना है, आपको रिसर्च करना है कि किस जगह पे स्टार्ट करना ज़्यादा बेहतर होगा, कहाँ पे ज़्यादा भीड़ आती है, कहाँ पे ज़्यादा आपके बिज़नेस को ये सूटेबल होगा लोकेशन, ये आपको तय करना है। उसके बाद आपने एक बार ये तय कर लिया, अब बारी आती है कि भाई ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई इस पे कितना खर्चा आपको कम से कम पड़ेगा। तो देखिए, ठेले का, बर्तन का, रॉ मटेरियल का अगर आप लेकर चले तो कम से कम 20 से पच्चीस हज़ार कम से कम इसमें सारा कुछ आपका आ जाएगा। तो ये इतना तो आपको स्टार्टिंग में लगेगा ही। अब साइकिल पे आप अगर कर रहे हैं या दूसरी कोई तरीके से आप कर रहे हैं, या फिर सिर्फ टेबल ही एक ख़रीद के उस पर आप ये सारा बर्तन रख के वहीं पे आप बना के आप बेच रहे हैं, तो ये जिस तरह से आप करेंगे उसके हिसाब से आपका जो है वो फ्लक्चुएट होगा रेट, खर्चा भी उस हिसाब से आपका कम बेसी लगेगा। तो ये हो गया।
अब बारी आती है कि भाई आपने मान के चले कि भाई 20-25 इन्वेस्ट किया, बिज़नेस शुरू किया, तो आपको कम से कम कितना आप इनकम कर सकते हैं महीने के। तो ये आपके सेल पे डिपेंड करता है, आप जितना ज़्यादा सेल करेंगे उतना ही आपका जो है इनकम होगा। फिर भी मान के चलते हैं कि नया बिज़नेस है, जमने में थोड़ा वक्त लगेगा, तो उस हिसाब से अगर आप मान के चले तो पंद्रह से बीस हज़ार तक के अंदर तो आप अच्छे से इजीली कमा ही लेंगे, इतना सेल तो आपका हो ही जाएगा। और फिर जितना ज़्यादा आपका समय बीतता जाएगा, जितना ज़्यादा आपका बिज़नेस जो है वो जमता जाएगा, उस हिसाब से आपका प्रॉफिट भी बढ़ता जाएगा, क्योंकि सेल बढ़ेगा तो प्रॉफिट ऑब्वियसली बढ़ेगा ही। पर आपको धैर्य रखना होगा। धंधा जब आप शुरू कर रहे हैं तो थोड़ा टाइम तो आपको देना होगा और जमने के लिए तब तक आपको पेशेंस रखना ही होगा। पर एक बार आपका धंधा जम जम गया, बिजनेस जम गया, तो फिर आप अच्छा खासा पैसा आप कमा पाएंगे। अब एक ज़रूरी बात जो है वो ये है कि भाई बहुत सारे लोग होते हैं जो खुद ही बनाते हैं, इडली हो डोसा हो, और ख़ुद ही बना के बेचते हैं। अगर आपको आता है और आप खुद ही बेचना चाहते हैं बनाकर तो फिर तो बहुत अच्छी बात है, वरना आपको एक कुक रखना होगा जिसका अलग से खर्चा आपको मेंटेन करना होगा, तो ये एक एक्स्ट्रा खर्चा पे आ सकता है। अब ये आपको तय करना है कि आप खुद बना के बेचेंगे या आपको कुक रखना है। खैर, ये आपने तय कर लिया। अब इसके बाद बारी आती है कि भाई आपको थोड़ा सा मार्केट में, अपने एरिया में, अपने शहर के अंदर आपको रिसर्च करना होगा। क्या रिसर्च करना होगा, किन चीज़ों का रिसर्च करना होगा? आपको रिसर्च करना होगा कि जहाँ जहाँ पे ठेले पे हो, साइकिल पे हो, या फिर छोटे मोटे शॉप खोल के जो बेच रहे हैं वहाँ पे हो, वहाँ पे क्वालिटी, रेट, टेस्ट कैसा है, जो भी इडली बेच रहे हैं, डोसा बेच रहे हैं, उसका टेस्ट कैसा है, उसका क्वालिटी कैसा है, वो किस रेट पे वो बेच रहे हैं, इन चीज़ों का रिसर्च आपको करना होगा। इसके बाद आप अपना बिज़नेस शुरू करें, ताकि मान लीजिए एक एग्जांपल कि कहीं पे सात रुपये पे एक इडली मिलता है, कहीं पे दस रुपये में एक इडली मिलता है, इसी हिसाब से कहीं पे चालीस रुपये पे एक डोसा, मसाला डोसा मिलता है, कहीं पे पचास रुपये में एक मसाला डोसा मिलता है। तो इस हिसाब से आपको जो है ये जानना होगा कि कहाँ पे किस रेट मिलता है, वहाँ का टेस्ट कैसा है। तो ये सारा कुछ आपने जान लिया, मार्केट रिसर्च आपने कर लिया, उसके बाद आप अपने हिसाब से एक रेट रखिए जो कि आपके लिए और कस्टमर दोनों के लिए है, रीज़नेबल हो, दोनों को एक फ़ायदा दिखे, उस हिसाब से कस्टमर ज़्यादा आपके पास आएंगे। साथ ही जो मेन है, सबसे मेन है खाने के बिज़नेस में, वो है टेस्ट। आपका टेस्ट जितना बढ़िया होगा उतना ही ज़्यादा कस्टमर आपके पास खींचे चले आएंगे, और एक बार जो खा के जाएगा वो साथ ही दूसरे को लेकर आएगा दूसरी बार, तो इससे आपका इनकम और बढ़ेगा। तो टेस्ट का ध्यान तो आपको रखना ही होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको idli dosa का business या कोई भी खाने का business अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो आपको ये ध्यान देना होगा। तो दोस्तों, अगर आप भी करना चाहते हैं इस business को तो बिल्कुल करें। ये खाने का business है और खाने का business, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि फूड इंडस्ट्री कभी भी फेल नहीं होगी। खाने का business जो है अगर आप शुरू करते हैं तो कभी भी आपको नुकसान नहीं होगा।
हाँ, शुरू में आपको कम प्रॉफिट दिखेगा, बाद में आपको ज़्यादा प्रॉफिट दिखेगा, लेकिन फेल नहीं होगा। खाने का बिज़नेस ऐसा बिज़नेस है। तो दोस्तों, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, और अगर नए आए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहता हूँ आप सभी लोगों के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।